आज मैं आपके लिए एक और इंटर्णशिप वीडियो लेके आई हूँ जो गार्मेंट ओफ इंडिया के तरफ से है और एंटर्णशिप आया है डिपार्टमेंट फो प्रमोशन ओफ इंडस्ट्रीज और इंटर्नल ट्रेइड अगर आप 12 पास है ग्राजुएशन कर रहे है या ग्राजुएशन कंप्लीट हुआ है पोस्ट ग्राजुएशन कर रहे है या रिसर्च कर रहे है आप सभी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं वीडियो को एंट तक देखे मैं डीटेल में आपको बताओंगी कि ऐलिजिबिल्टी क्राइटेरिया क्या है और आप यहाँ पर apply out here that is जो graduation कर रहे है या जो post graduation कर रहे है या research कर रहे कॉंसे भी institution में इंडिया में या abroad में you are eligible to apply here तो all the branches engineering management law economics department trade all the departments computer science are eligible to apply out here और इसका period होगा internship period होगा it will be for six weeks and not more than three months और यहाँ पे आपको stipend भी दिया जाएगा यह देखे 10,000 का stipend दे रहे है per month और internship complete होने के बाद आपको एक certificate भी दिया जाएगा तो यह internship आप साल में एक ही बार apply कर सकते है अगर आज आप देख रहे हैं तो आज ही आप यह apply कर सकते है इसका link में description box में दे दूँगी आप वहाँ पे check कर सकते है और apply करने के लिए apply करने का link भी में दे दूँगी आप वहाँ पे click करेंगे तो आपका एक official page open हो जाएगा edi की screen पर आप देख सकते हैं उनका official page open हो गया जहाँ पे आपको apply करना है सबसे पहले आपको अपना name एंटर करना है then your father's name फिर आपका date of birth आपका address फिर यह phone number then mobile number फिर area of interest कौनसे एरिया में आप करना चाहते है they have given the list of the areas आप कौनसे एरिया में करने चाहते है आप उसे select कर सकते है फिर आप period of internship आप कौनसे पिरेट से कौनसे पिरेट तक आप internship करना चाहते है क्योंकि यह 3 months to 6 months का period का है तो जब भी आपके पास time availability आप देखके आप यहाँ पे time select कर सकते कि कौनसे पिरेट से आपको कौनसे पिरेट तक आपका internship करना चाहते है आप एक मैने के लिए करना चाहते है दो मैने के लिए करना चाहते है या 3 मैने के लिए करना चाहते है तो minimum 4 weeks is expected तो यहाँ पे उपर आप period from and to details एंटर करना है फिर इसके बाद में आपको अपना एक passport size photo upload करना है आपको ए अपना resume upload करना है इसके बाद में आप next click कर दीजे इसके बाद में एक और page open हो जाएगा जहाँ पे आपके पूरे educational details और अगर आपका experience है तो उसे आप enter कर सकते है और उसे submit कर दीजे अगर आप मेरे channel पे नए है तो इसे subscribe जरूर कर लीजे क्योंकि हम रोज ऐसे नए updates आपके लिए लेके आत रते हैं